आ रही है।
ओके तो स्टार्ट करते हैं बच्चों। कल हम लोगों ने पढ़ा था चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन की वजह से Electric field कितनी बनेगी। हम लोगों ने डायरेक्ट एक केस ले लिया था चार्ज रिंग का, लेकिन आज हम इसको थोड़ा स्टेप बाय स्टेप करके समझते हैं। जैसे मान लो पहला केस लेते हैं कि एक हमारे पास रॉड है और ये बहुत पतली है। मैंने तुम्हें समझाने के लिए इसको मोटा सा बनाया है, लेकिन ये बहुत पतली है, इसमें चार्ज इसके सरफेस में डिस्ट्रीब्यूटेड है और इसका एरिया और थिकनेस हम कंसीडर नहीं करेंगे। Very long very thin sheet, मतलब एक सीट नहीं, एक पतली सी रॉड, थिन रॉड, इसको बोलेंगे हम रॉड, जिसमें यूनिफॉर्मली चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड है, ठीक है। तो ये चीज हमारे पास है और हमसे पूछा गया कि इसकी एक्सिस में कोई एक पॉइंट है कहीं पर भी, इस पॉइंट पे नेट Electric field कितनी होगी, ई नेट, ये हमको बताना है। अब हम क्या करेंगे, ध्यान से देखें, यहाँ पर हम कूलम्स लॉ नहीं लगा सकते, यहाँ पर हम कूलम्स लॉ नहीं लगा सकते। क्यों? क्योंकि कूलम्स लॉ किसके लिए वैलिड था? पॉइंट चार्ज के लिए। लेकिन यहाँ पर तो इन्फिनाइट नंबर ऑफ चार्जेस है जो कि डिस्ट्रीब्यूटेड है, वो किसी एक पोजीशन पे नहीं है, वो अपनी पोजीशन भी चेंज कर रहे हैं, मतलब आर भी चेंज होता जाएगा ना, K, K Q one Q two upon R square में आर भी चेंज होता जाएगा। इसलिए इस तरह की प्रॉब्लम को हम कैसे डील करें, उसके लिए आप लोग चूंकि ट्वेल्थ के हो तो आपको पता होगा, इसको हम बहुत छोटे-छोटे इन्फिनाइट नंबर ऑफ छोटे-छोटे पार्टिकल्स में ब्रेक कर लेते हैं और वो जो पार्टिकल होता है उसका साइज टेंड्स टू जीरो मान लेते हैं, मतलब जीरो के बहुत करीब, तो वो एक तरह का पॉइंट चार्ज की तरह यहाँ पे एक्ट करने लगेगा। फॉर एग्जाम्पल मैं मान लेता हूँ यहाँ से इस पॉइंट से एक्स डिस्टेंस पे एक बहुत पतली सी स्ट्रिप काट ली मैंने और इस स्ट्रिप की थिकनेस का नाम दे दिया मैंने डीएक्स। अब ये जो डीएक्स है इसको मैंने मान लिया कि ये जीरो के बहुत करीब होगा, टेंड्स टू जीरो होगा। अगर ये टेंड्स टू जीरो है मतलब इतने एलिमेंट को, इतने पतले से एलिमेंट को मैं एक पॉइंट चार्ज मान सकता हूँ। अब इस पॉइंट चार्ज की वजह से यहाँ पे हम कूलम्स लॉ लगा सकते हैं, Electric field का जनरल फार्मूला लगा सकते हैं। तो इसकी वजह से यहाँ पे कितना Electric field होगा वो हमको देखना है। पहले हम ये समझ लेते हैं कि इसमें चार्ज कितना है। तो मैंने ये माना कि इसमें टोटल चार्ज क्यू रहा होगा, ठीक है, और इसकी टोटल लेंथ एल रही होगी, और यहाँ से इसके इस एंड से यहाँ तक के डिस्टेंस को भी कुछ मान लेते हैं। इसको भी मैंने मान लिया कि ये स्मॉल ए रहा होगा, कुछ भी मान सकते हैं आप अपने हिसाब से, ये एक जनरल फार्मूला है, ठीक है। तो इसकी लेंथ को मैंने एल मान लिया, इसके इस करीब वाले एंड से पॉइंट की डिस्टेंस को मैंने ए मान लिया। यहाँ पे एक स्ट्रिप काट ली, कहाँ से काटी है? पॉइंट से एक्स डिस्टेंस पे आके डीएक्स की एक पतली सी स्ट्रिप काट ली। अब ये डीएक्स की थिकनेस जो है ये बहुत ज़ीरो है, मतलब ये हमारे लिए पॉइंट चार्ज का काम करेगा। अब डीएक्स में चार्ज कितना है ये हमको निकालना पड़ेगा। तो देखो टोटल एल लेंथ में कितना चार्ज है? क्यू। तो हम इसको कैसे लिखेंगे? हम लिखेंगे एल लेंथ में चार्ज कितना? क्यू। तो वन लेंथ में चार्ज कितना? क्यू बाई एल। और यही हमारा क्या होता है? Lambda, charge per unit length. तो वन लेंथ में चार्ज कितना आ गया? लैम्डा के बराबर। अच्छा वन लेंथ में चार्ज अगर लैम्डा हो गया तो डीएक्स लेंथ में कितना हो गया? डीएक्स लेंथ में चार्ज हो गया लैम्डा डीएक्स। ये कहानी मैं बार बार नहीं करूँगा, इसलिए मैं डिटेल में बता रहा हूँ। पूरी लेंथ में चार्ज कितना? क्यू। तो एक लेंथ में कितना हुआ होगा? क्यू से डिवाइड कर दें। चार्ज पर यूनिट लेंथ क्या होता है? लीनियर चार्ज डेंसिटी, जिसको हमने लैम्डा से बोलते हैं। तो क्यू बाई एल जो है वो लैम्डा के बराबर हो गया। अब एक मीटर में अगर लैम्डा, तो डीएक्स मीटर में कितना? लैम्डा इंटू डीएक्स। तो जब कभी मैं डीएक्स काटूँगा और उसमें पूछूँगा चार्ज कितना, तो अगर यहाँ पे लैम्डा होगा चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन तो आप लैम्डा डीएक्स बताएँगे, ठीक है। इतनी चीज हम समझ गए। इसको स्क्रीनशॉट ले लें, यहीं पर रफ करके करना पड़ेगा। बहुत बढ़िया। तो हमने चार्ज निकाल लिया और इस चार्ज का नाम दे दिया हमने डीक्यू, और डीक्यू किसके बराबर हो गया? लैम्डा डीएक्स के बराबर। ये डीक्यू इसका चार्ज है जो छोटी सी स्ट्रिप काटी थी, ठीक। अब हम जानना चाहते हैं कि इस स्ट्रिप की वजह से वहाँ पे Electric field कितनी है, चार्ज कितना है इसका? डीक्यू, बहुत छोटा सा चार्ज, उसकी वजह से Electric field. तो जब चार्ज क्यू होता था तो Electric field का फार्मूला हमने क्या पढ़ा था? K Q upon R square. जो हमने फार्मूला पढ़ा था Electric field का वो था K Q upon R square. लेकिन अगर चार्ज क्यू ना होके डी क्यू हो, अगर चार्ज क्यू ना होके डी क्यू हो तो Electric field DE हो जाएगी, ठीक है। ये हमारे पास आ गया। अब दोनों तरफ अगर हम इंटीग्रेट कर दें एक प्रॉपर लिमिट लगा के, तो यहाँ पे टोटल Electric field आएगी पूरी रॉड की वजह से। लेकिन इंटीग्रेशन भी पूरी रॉड का करना पड़ेगा, मतलब इस एंड से लेके इस एंड तक का अगर इंटीग्रेशन कर दें तो टोटल Electric field आ जाएगी पूरी रॉड की वजह से उस पॉइंट पे। अब ये कैसे करेंगे? इसका जब इंटीग्रेशन करेंगे तो आ जाएगा ई नेट। इतनी चीज हमें पता चल गई। अच्छा, डीक्यू कितना है? डीक्यू है लैम्डा डीएक्स, तो डीक्यू की जगह हम रखेंगे लैम्डा डीएक्स, लैम्डा कांस्टेंट है, के कांस्टेंट है तो उसको बाहर ले लिया हमने, के लैम्डा बाहर आ गया, इंटीग्रेशन आया dx upon R square. R क्या चीज होती है? चार्ज से पॉइंट तक की डिस्टेंस। तो चार्ज ये रहा, सॉरी पॉइंट ये रहा और चार्ज ये रहा डीक्यू। तो चार्ज से पॉइंट तक की डिस्टेंस कितनी मानी थी हमने? एक्स, इसलिए आर की जगह कितना आ गया? एक्स, ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर। अब लिमिट कैसे लगाएँ?
तो हम इधर से नाप रहे हैं ना, तो जब हम इधर से नाप रहे थे तो पहले कौन सा एंड आया, ये वाला, जो कि कितनी दूरी पे था, ए दूरी पे, और बाद में आएगा ये वाला एंड जो कि कितनी दूरी पे होगा, ए प्लस एल लेंथ पे। तो लोअर लिमिट क्या लगी, ए, और हायर लिमिट क्या लगी, ए प्लस एल। फिर से देखें, यहाँ से नाप रहे हैं ना, पहले ये किनारा आया कितनी दूरी पे, ए दूरी पे, फिर दूसरा ये किनारा आया इतनी दूरी पे, इतनी दूरी कितनी होगी, उसकी लेंथ प्लस ए। तो लोअर लिमिट से हायर लिमिट हमने लिमिट लगा दी, वन अपॉन एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन हमको करना है, ठीक। इंटीग्रेशन वगैरह I hope आपको आते होंगे। तो वन अपॉन एक्स स्क्वायर का करेंगे तो एक्स की पावर ऊपर जाएगा माइनस टू, उसमें प्लस वन हो जाएगा, यानी एक्स की power minus one upon minus one, तो ये आ गया minus one upon x. Minus को मैंने ब्रैकेट के बाहर ले लिया, इस पे लिमिट लगाऊँगा ए, ए प्लस एल, तो आंसर क्या आएगा, के लैम्डा माइनस बाहर है, अंदर पहले हायर लिमिट रखेंगे तो one upon A plus L, फिर माइनस आ जाएगा वन अपॉन ए। अब इस माइनस को अंदर इंटर करा देंगे तो ये वाली चीज प्लस की हो जाएगी, ये वाली चीज माइनस की हो जाएगी। तो ई नेट कितना आया, ध्यान से देखें, E net is equal to ये वाली चीज प्लस की हो गई, बाहर है के लैम्डा, तो यहाँ पे लिखा गया one upon A, one upon A minus one upon A plus L, ठीक। ये हमारे पास फाइनल फार्मूला आया। इसको ध्यान से देखें, कहीं पे कोई दिक्कत हो पूछ लें, कहीं पे कोई दिक्कत हो पूछें, ध्यान से देखें। आप लोगों ने इस तरह के बहुत से इंटीग्रेशन किए हुए हैं, कहां कहां पे मैं याद दिला देता हूं। एक आपने किया होगा सेंटर ऑफ मास में, एक किया होगा आपने मोमेंट ऑफ इनर्शिया में, एक इस तरह के, इस तरह के जो होते हैं इंटीग्रेशन स्ट्रिप काट काट के करने वाले, वो आपने ग्रेविटेशन में भी किया होगा। और अब इसी टाइप के इंटीग्रेशन आप करेंगे इलेक्ट्रोस्टैटिक में, तो आपको पता होगा स्ट्रिप कैसे काटी जाती है, ठीक। तो अब हम अगला केस लेते हैं। अच्छा, इस केस में एक खास बात बताता हूं मैं, जो कि तुम लोगों ने किसी ने पूछा भी नहीं। जो हम Electric Field निकाल रहे हैं वो Electric Field एक वेक्टर क्वांटिटी है, मतलब उसमें डायरेक्शन का ज्ञान हमें होना चाहिए। यहाँ पर इस किनारे में जो प्लस चार्ज है उसकी वजह से Electric Field अवे होगी, away from the charge and line joining away होगी। इस पॉजिटिव की वजह से भी अवे होगी, इस पॉजिटिव की वजह से भी अवे होगी, यानी हर चार्ज की वजह से अवे होगी, एक ही डायरेक्शन में होगी, मतलब direction is the same. Direction क्या हो गई, कांस्टेंट, इसलिए हमने उसको एज it is जोड़ दिया। डायरेक्शन का कोई ज्ञान हमने यहाँ पे नहीं लगाया, क्योंकि हमें पहले ही से पता था सारे पॉजिटिव चार्जेस हैं, सबकी एक्सिस में रखा हुआ है, डायरेक्शन आपकी सेम आने वाली है, डायरेक्शन का कोई झंझट नहीं था। लेकिन हर केस में डायरेक्शन का झंझट ना हो ऐसी कोई गारंटी नहीं है, ठीक। अगली स्लाइड, अगला करते हैं। तो अगला केस जो हमारा होगा अब वो रॉड का नहीं होगा, अब हम उसको करेंगे रिंग के लिए। और रिंग में भी कंप्लीट रिंग ना लेके एक सेमी सर्कुलर लेते हैं अभी।
सेमी सर्कुलर रिंग, मान लो ये रिंग है मेरे पास, ठीक, सेमी सर्कुलर रिंग, और इसमें चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड है, प्लस चार्ज मैंने मान लिया। हमको निकालना है इसके सेंटर में ये जो ओ पॉइंट है, इस ओ पॉइंट में कितनी नेट Electric field होगी इन सारे चार्जेस की वजह से, वो हमको कैलकुलेट करना है। अब ये हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, ध्यान से देखें। इस तरह की चीजों को आपने डील किया है, ठीक है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया वगैरह निकालने में, तो इसका एक स्ट्रेट फॉरवर्ड तरीका होता है। क्या तरीका होता है? जब भी कभी रिंग आ जाए या स्फीयर आ जाए या हॉलो, अ, सिलेंडर टाइप की, अ, हॉलो मतलब स्फीयर टाइप की चीजें आ जाएँ, तो इस तरह में क्या करते हैं, ये जो एक्सिस होती है इसको रेफरेंस मान लेते हैं। इस एक्सिस को क्या मान लेंगे हम, रेफरेंस। और इस रेफरेंस से थीटा एंगल पे जाके एक डी थीटा की, डी थीटा की एक स्ट्रिप काट लेंगे और फिर हम देखेंगे ये जो स्ट्रिप है, इस स्ट्रिप की लेंथ है डीएल और इसमें चार्ज रहा होगा डीक्यू, लेंथ है डीएल और चार्ज रहा होगा डीक्यू। इसकी अगर रेडियस, रेडियस की मैं बात करूँ आर है, तो ये भी आर हो गया और ये भी आर हो गया। सेंटर से सरकमफ्रेंस तक की डिस्टेंस जो होती है ना वो आर होती है, तो ये भी आर, ये भी आर, बीच में एंगल डी थीटा, और ये डीएल मैंने बहुत छोटी मान ली, ठीक, और इसमें चार्ज भी बहुत छोटा रहा होगा। इस सेक्टर को मैं अलग अगर ड्रॉ करूँ तो ये कुछ इस तरह से बनेगा। ये जो लेंथ है ये डीएल हो जाएगी, ये आर है, ये आर है, और ये एंगल कितना है डी थीटा। हमको क्या पता है, हमको पता है angle is equal to arc upon radius, angle is equal to arc upon radius. Angle क्या है डी थीटा, आर्क क्या है डीएल, और रेडियस क्या है आर। आर से मल्टीप्लाई कर देंगे तो डीएल आ गया, तो डीएल किसके बराबर आ गया आर डी थीटा। ये चीज भी मैं बार बार नहीं बताऊँगा। अगर ये सर्कुलर सेक्टर आता है तो मैं डीएल को डायरेक्ट लिखूँगा आर डी थीटा, ये आर, ये आर, ये डी थीटा, तो आर डी थीटा होगा। मैं यहाँ पे डायरेक्ट लिख दिया करूँगा आर डी थीटा, इसलिए अभी इसको देख लें, कोई समस्या हो तो बता दें। Angle is equal to arc upon radius, ये आपको पता होना चाहिए। जो सेवन फंडामेंटल क्वांटिटीज होती हैं उनमें जो दो सप्लीमेंट्री होती है उनमें एक एंगल और एक सॉलिड एंगल आता है। उस एंगल की डेफिनेशन है आर्क अपॉन रेडियस। अच्छा, ये फार्मूला अगर आपको पता है तो एंगल ये हो गया, आर्क ये हो गया, रेडियस are हो गई, तो D theta is equal to DL upon R. DL की वैल्यू हमको चाहिए तो हो जाएगा आर डी थीटा। अच्छा, डीएल की वैल्यू हमको क्यों चाहिए थी आप समझे। जो डी क्यू है वो हम कैसे निकालेंगे, हमने ये माना ये जो रिंग है ये भी एक तरह का वायर है ना, उस वायर को हमने क्या किया, सेमी सर्कुलर बेंड कर दिया था, तो वो वायर, वायर में जो चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन होगा वो लीनियर होगा, सुपरफिशियल होगा या वॉल्यूमेट्रिक होगा, तो लीनियर होगा।
लीनियर होगा, क्योंकि वो भैया लेंथ होती है उसमें। तो यहाँ पे लीनियर चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है तो इसमें मैं मान लेता हूँ कि इसका चार्ज लैम्डा रहा होगा। लीनियर चार्ज डेंसिटी कितनी रही होगी? लैम्डा, मतलब वन मीटर में लैम्डा, वन मीटर में लैम्डा, तो डीएल मीटर में कितना? डीएल मीटर में जो चार्ज होगा वो होगा लैम्डा डीएल। कितना होगा? अभी देखा था पिछले वाले में, वन मीटर में कितना लैम्डा, तो डीएल मीटर में कितना लैम्डा डीएल। ये चार्ज आ गया डीक्यू। अच्छा, अब ध्यान से देख लें, मैं यहाँ पे इस सेक्टर की वजह से जो Electric field निकली उस Electric field के बारे में मैं कैलकुलेट करना चाहता हूं। तो ये Electric field कुछ इस तरह से आएगी। यहाँ पे जो चार्ज है उसकी वजह से जो Electric field आई वो इस तरह से आई, इसको मैंने नाम दिया छोटी सी Electric field डी। अब आप ध्यान दें, ये जो एंगल आपने यहाँ से मेजर किया था हॉरिजॉन्टल से मेजर किया था, तो यहाँ से हॉरिजॉन्टल से भी एंगल कितना हो जाएगा? थीटा, क्योंकि ये थीटा माना। तो ये जो डी आई और ये सेक्टर बहुत मतलब छोटा है, इसको दिखाने के लिए मैंने बड़ा बनाया, लेकिन मैं टेंड्स टू जीरो मानूंगा जिससे कि ये पॉइंट चार्ज की तरह मैं ट्रीट कर सकूं। तो पॉइंट चार्ज में एक ही पॉइंट में दो लाइनें अगर मैं निकालूंगा तो उनमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो एक अगर इसके बीच से मैंने Electric field निकाली, वो हॉरिजॉन्टल से उतना ही एंगल बनाएगी जितना यहाँ से। तो डी के दो कंपोनेंट हो जाएंगे, एक इधर वाला जिसको मैंने नाम दिया डी कॉस थीटा और एक इधर वाला जिसको मैंने नाम दिया डी साइन थीटा। इनको मैं अलग भी नाम दे देता हूं। ये वाला जो कंपोनेंट है इसको मैंने बोल दिया ई वाई और इसको बोल दिया मैंने ई एक्स। इस डेरिवेशन को करने के हमारे पास तीन तरीके हैं। मैं आपको मेथड वन बता रहा हूं, सारे मेथड बताएगा मास्टर। मेथड वन जो समझ में आए उससे कर लेना। मेथड वन में मैंने ये देखा, कोई भी एक सेक्टर ले लिया थीटा एंगल पे जाके डी थीटा पे, उसकी वजह से Electric field I D, जितने एंगल पे लिया था हॉरिजॉन्टल से उतने ही एंगल पे आएगी। इसके दो कंपोनेंट कर लिए, एक हॉरिजॉन्टल एक वर्टिकल। हॉरिजॉन्टल वाले को ई एक्स नाम दे दिया, वर्टिकल को ई वाई दे दिया। अब मैं क्या करना चाहता हूँ, ई एक्स ई वाई की कैलकुलेशन करना चाहता हूँ पूरी रिंग के लिए। रेफरेंस इसको माना था, ये हमारा क्या था रेफरेंस, यानी एंगल हम जीरो से लेके पाई तक मेजर करेंगे। जो लिमिट हमारी लगेगी वो जीरो से लेके पाई तक लगेगी। ठीक, सबसे पहले कैलकुलेट करेंगे ई एक्स की वैल्यू। तो मान लो मुझे निकालना ई एक्स, ई एक्स, तो ई एक्स की वैल्यू क्या है, डी कॉस थीटा। ई की वैल्यू क्या होती है, K Q upon R square. तो डी की वैल्यू क्या हो जाएगी, K D Q upon R square. तो डी की जगह हम लिखेंगे K D Q upon R square और यहां पे आएगा कॉस थीटा। अच्छा, डी क्यू की वैल्यू क्या है, डी क्यू की वैल्यू है लैम्डा डीएल, और डीएल क्या होता है, आर डी थीटा। ध्यान से देखना, मैं इस डीएल की वैल्यू को यानी आर डी थीटा को यहां पे अगर रख दूं तो डी क्यू किसके बराबर आ गया, लैम्डा आर डी थीटा।
इस डी क्यू की वैल्यू मैं यहाँ पे रखूँगा डीई की जगह, और डीई कहाँ पे आया है? यहाँ पे, यानी यहाँ पे, यानी कि इस डी क्यू की जगह मैं क्या रखूँगा? लैम्डा आर डी थीटा। तो मैंने क्या लिखा, ध्यान से देखें, K upon R square lambda R D theta, lambda R D theta, और ये कॉस थीटा लिखा हुआ है, कॉस थीटा। अब इस आर से ये आर कट गया तो नीचे एक आर बचेगा, और इसका मुझे इंटीग्रेशन करना है कहाँ से, जीरो से लेके पाई तक, ठीक। फिर से देखें, के लैम्डा अपॉन आर को बाहर ले लिया, के लैम्डा अपॉन आर को हमने बाहर ले लिया, integration zero to pi, cos theta को पहले लिख लें, कॉस थीटा डी थीटा। अब इसको नोट कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो, इसको हम अगले पेज में करेंगे। ज्यादा चीजें अगर रफ करूँगा तो फिर सब मिस हो जाएगा, ठीक है। तो अब इस चीज को याद रखना, ई एक्स की वैल्यू अभी कितनी आई, K lambda upon R integration cos theta d theta. तो ई एक्स की वैल्यू आई K lambda upon R integration cos theta d theta. Limit कहाँ से कहाँ तक, जीरो से पाई तक। कॉस थीटा का इंटीग्रेशन क्या होता है, साइन थीटा, साइन थीटा का होता है माइनस कॉस थीटा, ठीक है। कॉस थीटा का इंटीग्रेशन कर रहे हैं तो साइन थीटा आएगा, तो ये आया के लैम्डा अपॉन आर, यहाँ पे आएगा साइन थीटा और जीरो टू पाई। अब अगर ध्यान से देखें तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा K lambda upon R, higher limit रखेंगे तो साइन पाई आएगा यानी 180 डिग्री, और माइनस लोअर लिमिट रखेंगे तो साइन जीरो आएगा। साइन 180 भी जीरो होता है, साइन जीरो भी जीरो होता है, zero minus zero zero, zero से मल्टीप्लाई करोगे तो जीरो, तो ई एक्स तो जीरो हो गया, ई एक्स क्या हो गया, जीरो। अब हमको निकालना है ई वाई, अब हमको ई वाई की कैलकुलेशन करनी है, तो अगली कैलकुलेशन करते हैं हम ई वाई की। ई वाई क्या आया था, यहाँ पर ई वाई आया था DE sine theta, DE sine theta, और इसका इंटीग्रेशन कहाँ से कहाँ तक, जीरो से लेके पाई तक, जीरो से पाई, सेमी सर्कुलर है ना, पाई तक। अगर क्वार्टर सर्किल होता है तो पाई बाई टू तक करते हैं। अच्छा, डी की क्या वैल्यू होती है, यहाँ पे देखें डी की वैल्यू होती है K D Q upon R square, और डी क्यू क्या चीज है, lambda R D theta, K D Q upon R square, तो K D Q upon R square, ये डी की जगह आ गया, और फिर उसके बाद साइन थीटा इंटीग्रेशन करेंगे जीरो से pi, E Y is equal to integration zero to pi K upon R square, और जो डी क्यू है वो हो जाएगा लैम्डा डी एल, और डी एल होता है आर डी थीटा, और साइन थीटा। जो जो चीजें कट रही हैं उनको बिना संकोच किए काट दें। जैसे आर से आर कट गया और यहाँ पे के लैम्डा अपॉन आर बाहर आ जाएगा, तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ के लैम्डा अपॉन आर, इंटीग्रेशन करेंगे sine theta d theta, limit लगेगी जीरो टू पाई। फिर से देखें के lambda upon R, integration sine theta को होता है माइनस कॉस थीटा, माइनस को मैंने ब्रैकेट के बाहर ले लिया तो अंदर आया कॉस थीटा और लिमिट लगाएँगे जीरो टू पाई, तो ये आया के माइनस को पहले लिख लेते हैं, माइनस का के lambda upon R cos theta यानी cos pi, cos pi minus cos zero, cos pi minus cos zero, cos pi की वैल्यू होती है माइनस वन और कॉस जीरो की वैल्यू होती है वन। इनको जब रखेंगे तो माइनस वन माइनस वन यानी माइनस टू हो गया और माइनस माइनस प्लस हो गया तो ये आया two, two के lambda upon R, two के लैम्डा अपॉन आर। छाप लें, कहीं कोई डाउट हो पूछ लें, सिंपल गणित है, सिंपल, तीन चार बार कर चुके हो कम से कम। अच्छा, तो हमने क्या जाना, हमने ये जाना कि अगर एक सेमी सर्कुलर रिंग है, अगर एक सेमी सर्कुलर रिंग है जिसमें यूनिफॉर्म चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है, तो उसमें सिर्फ और सिर्फ ई वाई आता है, ई एक्स क्या हो जाता है, ई एक्स हो जाता है जीरो, और ई वाई कितना आया, टू के लैम्डा अपॉन आर। ये हमारा ज्ञान कहता है, ठीक। इसका भी स्क्रीनशॉट ले लें, फिर मैं इसको रफ करके दूसरे तरीके से आपको करके बताता हूँ, ठीक। अब तरीका नंबर दो, इसको और भी कैसे किया जा सकता था, ध्यान से देखना। मेथड टू, मेथड टू, तीसरा बाद में बताएँगे। मेथड टू हमारा ये बोलता है कि मान लो ये चार्ज रिंग है, हमको इस सेंटर पे निकालना था Electric Field, ठीक। अब मैं क्या करूँगा, थीटा एंगल पे जाके डी थीटा की एक स्ट्रिप मैंने काट ली, थीटा एंगल पे चले गए और डी थीटा की एक स्ट्रिप काट ली। इसकी लेंथ मैं मान लेता हूँ डीएल और चार्ज इसमें रहा होगा, चार्ज रहा होगा डी क्यू, ठीक। और डीएल मुझे पता है कितना होगा, आर डी थीटा, और चार्ज होगा लैम्डा डीएल, तो लैम्डा और डीएल की वैल्यू क्या है, आर डी थीटा। अच्छा, इसकी वजह से Electric Field एक इधर आई, क्या चीज, डी के बराबर, कितना एंगल पे, डी थीटा एंगल पे। इतनी चीज हमने कैलकुलेट कर ली। दूसरी चीज समझे, जो स्ट्रिप यहाँ ली थी सिमेट्रिकली अपोजिट एक स्ट्रिप ले लो, मतलब यहाँ पे थीटा पे डी थीटा पे चले गए, थीटा से डी थीटा पे चले गए, और ये जो स्ट्रिप आई इस स्ट्रिप की लेंथ हो गई डीएल और चार्ज हो गया डी क्यू।
डीएल हो गया आर डी थीटा, क्योंकि डी थीटा पे डिपेंड करेगी, डी थीटा आपका सेम है, रेडियस तो हर जगह सेम होगी, और डी क्यू हो जाएगा लैम्डा डीएल और डीएल है R D theta, R D theta. इसकी वजह से भी एक इलेक्ट्रिक फील्ड इधर बनेगी डी, और ये भी हॉरिजॉन्टल से कितने एंगल पे बनेगी थीटा, क्योंकि ये थीटा तो ये थीटा, ये थीटा तो ये थीटा। अच्छा, यहाँ पे डी थीटा ना होगा थीटा होगा, ठीक, क्योंकि ये दोनों एंगल बराबर और ये दोनों एंगल बराबर। अब डी के दो कंपोनेंट होंगे, एक कंपोनेंट आएगा इधर डी कॉस थीटा और एक कंपोनेंट आएगा नीचे डी साइन थीटा। अच्छा, अब उसके बाद ये वाला जो पार्ट था डी, उसका एक कंपोनेंट इधर आया डी कॉस थीटा और एक कंपोनेंट नीचे आ गया डी साइन थीटा। अगर आप ध्यान से देखें तो डी कॉस थीटा से डी कॉस थीटा कट गया, सिर्फ और सिर्फ क्या बचा टू डी साइन थीटा। तो आपकी नेट इलेक्ट्रिक फील्ड जो बनी ई नेट वो आई टू डी साइन थीटा। इंटीग्रेशन कहां से कहां तक करेंगे? अब जीरो से पाई तक नहीं करेंगे, क्यों? क्योंकि मैं दो सिमेट्रिक स्ट्रिप लेके चल रहा हूं। अगर मैं इधर की ये स्ट्रिप लेता हूं तो इधर वाली ऑटोमेटिक कवर होगी, ये लेता हूं तो ये कवर होगी, ये लेता हूं तो ये कवर होगी, ये लेता हूं तो ये कवर होगी। मतलब मैं जीरो से पाई चलूंगा तो इधर से जीरो से पाई ऑटोमेटिक कवर हो जाएगा और उसका रिजल्ट इतना आएगा, यानी कि हमें लिमिट लगानी है जीरो से लेके पाई बाई टू। अब दो को बाहर ले लिया, इंटीग्रेशन डी की वैल्यू क्या होगी, ई क्या होता है K Q upon R square, D लगा दो दोनों तरफ तो डी हो गया K D Q upon R square, और डी क्यू किसके बराबर है, लैम्डा आर डी थीटा के बराबर। तो यहाँ पे मैंने क्या लिखा, K upon K upon K upon R square, K upon R square, D Q की जगह मैं रखूंगा लैम्डा आर डी थीटा, ठीक, और इसके साथ में क्या है साइन थीटा। लिमिट कहां से कहां तक, जीरो से लेके पाई बाई टू, एक आर से एक आर कट गया, के लैम्डा अपॉन आर भी बाहर आ गया, तो ये आ गया टू के लैम्डा अपॉन आर। इंटीग्रेशन किसका करना है, इंटीग्रेशन करना है sine theta d theta. Sine theta का इंटीग्रेशन होता है माइनस का कॉस थीटा, माइनस का कॉस थीटा। साइन थीटा का इंटीग्रेशन होता है माइनस का कॉस थीटा। लिमिट कहां से कहां तक, जीरो से लेके पाई बाई टू। अच्छा, अब उसके बाद यहाँ पे आएगा माइनस बाहर आ गया, माइनस का टू के लैम्डा अपॉन आर, अंदर रखेंगे cos pi by two minus cos zero. भैया कॉस जीरो की वैल्यू वन होती है, कॉस पाई बाई टू यानी कॉस नाइनटी की वैल्यू जीरो होती है। जीरो माइनस वन मतलब माइनस वन आया, माइनस वन माइनस वन को प्लस कर देगा, तो हमारी नेट इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी आई, नेट इलेक्ट्रिक फील्ड आ गई two E net is equal to two K lambda upon R. ये हमने दूसरे मेथड से भी इसको प्रूव कर लिया। जो मेथड आपको पसंद आए उससे आप कर सकते हैं, बस लिमिट का ध्यान देना पड़ेगा।
ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लें, मुझे नहीं लगता इसमें कोई डाउट होना चाहिए। बहुत बढ़िया। अगली चीज, अगर आपकी सेमी सर्कुलर रिंग नहीं है, case number three, case number three quarter circle है, मतलब आपकी रिंग कुछ, रिंग कुछ इस तरह की है और इसमें चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है। अब क्या करेंगे, वही तरीका, इसको रेफरेंस मान लिया, थीटा पे जाके डी थीटा का एलिमेंट काट लिया, थीटा पे जाके डी थीटा का एलिमेंट काट लिया, यहाँ पे लेंथ आई डीएल और चार्ज आया डी क्यू, डी क्यू होगा लैम्डा डीएल और डीएल होता है आर डी थीटा, डीएल क्या होता है आर डी थीटा। तो डी क्यू क्या हो गया, डी क्यू हो गया लैम्डा आर डी थीटा, ये डी क्यू की वैल्यू हो गई, ये डीएल की वैल्यू हो गई। अच्छा, इसकी वजह से Electric field इधर आ जाएगी डी, यहाँ से अगर थीटा है तो यहाँ से भी एंगल थीटा होगा, ये वाला कंपोनेंट होगा डी का कॉस थीटा और ये वाला कंपोनेंट होगा डी का साइन थीटा। इस वाले कंपोनेंट को हमने ई वाई मान लिया, इस वाले कंपोनेंट को हमने ई एक्स मान लिया। अब दोनों निकालना मेरा धर्म है, तो सबसे पहले मैं निकालूँगा ई एक्स, जो कि क्या आया डी कॉस थीटा, तो इसका इंटीग्रेशन कर देते हैं डी कॉस थीटा, इंटीग्रेशन होगा जीरो से लेके पाई बाई टू, जीरो से लेके पाई बाई टू, तो E x is equal to, देखो अब डी की वैल्यू क्या होगी, E is equal to K Q upon R square, तो यहाँ पे भी डी लगा दो, यहाँ पे भी डी लगा दो, तो डी हो गया K D Q upon R square, integration zero to pi by two, D की जगह रखेंगे K upon R square, D Q की जगह क्या आएगा, डी क्यू की जगह आएगा lambda R D theta, lambda R D theta cos theta. ध्यान से देखें, आर से आर कट गया, के लैम्डा अपॉन आर बाहर आ गया, के लैम्डा अपॉन आर बाहर आ गया, integration zero to pi by two cos theta D theta, cos theta का इंटीग्रेशन होता है साइन थीटा, तो के लैम्डा अपॉन आर ये आ गया साइन थीटा, लिमिट लगेगी zero to pi by two, यानी कि के lambda upon R sine theta, sine pi by two minus sine zero, sine pi by two minus sine zero degree, ठीक, यानी ये नाइन्टी डिग्री, इसकी वैल्यू कितनी हो गई वन, इसकी वैल्यू हो गई वन, इसकी वैल्यू जीरो, वन से मल्टीप्लाई करोगे तो वही आएगा। तो हमारा ई एक्स कितना आ गया, ई एक्स आ गया के लैम्डा अपॉन आर। ध्यान से देखें, कोई डाउट नहीं होना चाहिए, स्क्रीनशॉट ले लें। सर थर्ड सीट, अच्छा थर्ड सीट का।
ये लें थर्ड सीट का स्क्रीनशॉट ले लें। रेडमी, अरे नाम तो लिख लिया करो। ऑप्शन आता है जब लॉगिन करोगे ना, जहाँ पे रेडमी लिखा है उस रेडमी को हटा के अपना नाम डाल दिया करो। मुझे भी नहीं पता था, पता चला था तो मैंने भी चेंज किया फिर। अच्छा इसका स्क्रीनशॉट ले लें तुरंत। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी परफॉर्मेंस, सारे बच्चे बहुत अच्छे हैं। ठीक, तो हमने क्या निकाल लिया, ई एक्स निकाल लिया। अब हमको क्या निकालना है, ई वाई निकालना। देखो ई एक्स में कॉस थीटा लेके चले थे, अब ई वाई में क्या लेके चलेंगे, साइन थीटा। तो अब मास्टर निकालेगा E Y. E Y is equal to integration zero to pi by two D E, क्या लेना है, साइन थीटा, साइन थीटा। तो यहाँ पर ले लेंगे साइन थीटा। अच्छा, अब उसके बाद देखें, ध्यान से देखें, डी की वैल्यू क्या हो जाएगी, K D Q upon zero to pi by two, इसकी वैल्यू हो गई K upon R square. D Q की वैल्यू क्या होती है, लैम्डा आर डी थीटा, और यहाँ पे लिखा हुआ है साइन थीटा। Are से आर कैंसिल आउट हो गया, तो यहाँ पे आया integration zero to pi by two, K lambda upon R को बाहर ले लो, के लैम्डा अपॉन आर बाहर आ गया। इंटीग्रेशन किसका करेंगे हम, sine theta d theta. Integration sine theta d theta क्या होता है, माइनस का कॉस थीटा, माइनस का cos theta zero to pi by two. अच्छा, यहाँ पे आया K lambda upon R, minus बाहर ले लिया, cos 90 degree minus cos zero degree, cos 90 degree की वैल्यू जीरो, कॉस जीरो डिग्री की वैल्यू वन, तो ब्रैकेट में आया माइनस वन, माइनस इसको प्लस कर देगा तो के लैम्डा अपॉन आर, ये हो गया ई वाई। ध्यान से देख लें, बहुत ही आसान था। तो दोनों बराबर आ गए, दोनों क्या आ गए, बराबर, दोनों आ गए के लैम्डा बाई आर, दोनों आ गए के लैम्डा बाई आर। अब आते हैं यहाँ पे, या यहीं पे मैं फिगर बना देता हूँ। देखिए हमारे पास रिंग, रिंग कुछ इस तरह से थी, इधर पे इलेक्ट्रिक फील्ड आई के लैम्डा अपॉन आर, इधर भी इलेक्ट्रिक फील्ड आई के लैम्डा अपॉन आर। मेरा धर्म है कि मैं इनका रिजल्टेंट निकालूं। जब मैं इनका रिजल्टेंट निकालूँगा, दोनों की वैल्यू बराबर है, दोनों 90 डिग्री पे हैं, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, K lambda by R under root two. ये मेरा फार्मूला बना, क्योंकि root under this square plus this square common लेके बाहर आ गया, वन प्लस वन टू हो गया, रूट के अंदर टू बचेगा। तो जब कभी भी एक ही पॉइंट पे दो इलेक्ट्रिक फील्ड हो तो उसका रिजल्टेंट निकालना मेरा धर्म बनेगा, क्योंकि ये एक वेक्टर क्वांटिटी है, मुझे एक सिंगल वैल्यू से डिफाइन करना पड़ेगा। क्या ये बात समझ में आई? अच्छा, अब ध्यान से देखें, अगर ये एक क्वार्टर सर्किल होता और ये एक दूसरा क्वार्टर सर्किल होता, ठीक, और इनको मैंने जोड़ देता तो क्या होता, येलो वाले की तरफ से यहाँ पे Electric Field कितनी आती, के lambda upon R root two, और इस ग्रीन वाले की वजह से भी Electric Field इधर आती, के lambda by R, के lambda by R root two, और इन दोनों का रिजल्टेंट निकालते तो इसी लाइन में आता, और ये रिजल्टेंट कितना होता, root under this square plus this square, यानी कि मैं इसको ये लिखता E resultant is equal to root under इसका स्क्वायर प्लस उसका स्क्वायर, तो इन दोनों की स्क्वायर को कॉमन लेके अगर मैं बाहर ले लूं, कॉमन लेके अगर मैं बाहर ले लूं तो ये पूरी चीज तो बाहर आ गई, के lambda by R root two, अंदर क्या बचेगा, रूट के अंदर बचेगा, यहाँ से भी वन बचेगा, यहाँ से भी वन बचेगा। दोनों के स्क्वायर को कॉमन लेके बाहर लिया तो स्क्वायर होने की वजह से कोई फर्क नहीं पड़ा, लेकिन वन वन बचा, रूट के अंदर क्या बचा, टू, उस रूट टू से यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या जाएगा, टू, टू के लैम्डा बाई आर। याद करें जब मैंने पूरी सेमी सर्कुलर रिंग के लिए कराया था तो इधर ही आया था कितना, टू के लैम्डा बाई आर, और ये वाला जीरो हो गया था, याद आया? तो ऐसे भी कर सकते हैं, सारी चीजें इंटर रिलेटेड हैं, कुछ रॉकेट साइंस नहीं है। पिछली स्लाइड में देखें सेमी सर्कुलर में यही आया था, जिसको हम क्वार्टर सर्किल की हेल्प से भी कर सकते हैं। नौ बज चुके हैं, कोई डाउट हो पूछ लें, कंटिन्यू करना जयंत?
नहीं सर, केमिस्ट्री क्लास चली गई।
ओके, तो वाइंड अप करते हैं फिर, कल मिलते हैं, इसके आगे के सारे केस प्रूफ किए जाएँगे। आज समय के अभाव में नहीं हो पाए, नहीं तो आज भी सारे हो जाते हैं। थैंक यू बच्चों।